हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप डी फार्मा या बी फार्मा के कैंडिडेट हैं, आपने फार्मेसी कंप्लीट कर ली है और आप अब जो है फार्मेसी काउंसिलिंग ऑफ इंडिया में pharmacist registration certificate के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं, तो आपको जो है Affidavit और जो है एक कॉलेज अप्रूवल लेटर की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि ऑनलाइन के समय आपको अपलोड करना पड़ेंगे। दोस्तों आपको अपने हाई स्कूल इंटरमीडिएट की मार्कशीट और अपने पर्सनल डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, साथ में एक Affidavit और एक जो है कॉलेज अप्रूवल लेटर भी अपलोड करना होगा। तो बहुत सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं, मतलब ऐसे हमारे व्यूवर्स हैं जिनको कन्फ्यूज़न रहती है कि हमें कॉलेज अप्रूवल लेटर कहाँ से मिलेगा और हम जो है Affidavit कैसे बनवाएँ। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको यही बताऊँगा कि आप जो है 2024 में Affidavit कैसे बनवा सकते हैं और कॉलेज अप्रूवल लेटर कैसे बनवा सकते हैं। दोनों बातें हम आज इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल है, आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। और दोस्तों हमें आपसे एक शिकायत है कि आप हमारी वीडियो को तो देख लेते हैं लेकिन हमारे वीडियो को आप लाइक नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो इसलिए हम आपसे कहना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो दोस्तों पहले हम जान लेते हैं कि आपको Affidavit कैसे बनवाना है, उसमें क्या-क्या लिखवाना है, Affidavit के बारे में हम जान लेते हैं। और आगे इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपना कॉलेज अप्रूवल लेटर कैसे निकालेंगे, कहाँ से निकालेंगे। तो जैसे कि हमारे सामने ये एक जो है Affidavit है एक स्टूडेंट का। तो दोस्तों Affidavit जो है आप अपने जो कचहरी है, जो कि आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर कचहरी होती है, तहसील होती है, वहाँ पे आपने देखा होगा कि वकील लोग बैठे होते हैं टाइपराइटर लेकर, तो उनके ज़रिए आपको बनवाना है, वो आपका बनाकर दे देंगे। तो आपको सौ रुपये का स्टाम्प इस तरह का आप देख सकते हैं, ये सौ रुपये का स्टाम्प आपको लेना है और इस पर आपको टाइप करवाना है। तो जैसे आपको यहाँ पे टाइप करवाना है, यह लिखा है शपथ पत्र, ये आपको लिखवाना है। ये दोस्तों एक स्टूडेंट का है जो कि Uttar Pradesh pharmacy councilling of India में रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है, तो आपका भी बिल्कुल सेम यही फॉर्मेट लगेगा। तो जिसमें सबसे पहली लाइन लिखी है कि शाप्ति निहाल, मतलब जो भी आपका नाम है वो आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद पुत्र और आगे अपने पिता का नाम यहाँ डालेंगे, मतलब आपको अपनी जो है इन्फॉर्मेशन यहाँ डालनी है, अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन। और उसके बाद निवासी, आप कौन सी ज़िले के, कौन से गांव तहसील के आप रहने वाले हैं, वो डिटेल आपको यहाँ पहली लाइनिंग लाइन में लिखना है। और आगे लिखना है बहलक बयान करता हूँ, मतलब ये पहली राइटिंग आपको लिखवा लेनी है। उसके बाद आपको लिखवाना है कि पहले नंबर पे ये कि मैंने वर्ष 2023, मतलब जो भी वर्ष में आपने जो है डी फार्मा या बी फार्मा किया है वो आपको डिटेल डालनी है, और कॉलेज की डिटेल डालनी है कि आपने ये फार्मेसी कहाँ से की है। आपने डी फार्मा किया है तो यहाँ डी फार्मा डालेंगे, और बी फार्मा किया है तो यहाँ पे बी फार्मा डालेंगे, और यहाँ पे अपने कॉलेज का नाम आप मेंशन कराएंगे। और उसके बाद दूसरी हेडिंग में जो दोस्तों ये दूसरी हेडिंग है वो डी फार्मा वाले कैंडिडेट के लिए है, बी फार्मा वालों के लिए नहीं है, क्योंकि इसमें जो है ट्रेनिंग की डिटेल डालनी है, इंटर्नशिप की डिटेल आपको डालनी है। तो इसमें लिखना है ये कि मैंने डी फार्मा पाठ्यक्रम पूर्ण करने के ऊपर उपरांत तीन माह की अप्रेंटिस, जिसे हम ट्रेनिंग बोलते हैं, वो दिनांक, मतलब जिस भी दिनांक से आपने की है वो दिनांक से जिस भी दिनांक तक आपने की है, जिस दिनांक से जिस दिनांक तक आपने पूरी की है तीन महीने आपके, वो कौन से चिकित्सालय समुदाय केंद्र जिस भी केंद्र से की है उसका नाम यहाँ आपको डालना है और से प्राप्त किया है। मतलब हमने डी फार्मा जो है किया है, उसके बाद तीन महीने की प्रैक्टिस जो है इस डेट से इस डेट तक की है और इस हॉस्पिटल से की है, ये आपको डालना है अपनी इंटर्नशिप की डिटेल। ये सिर्फ डी फार्मा वाले कैंडिडेट के लिए है, बी फार्मा वालों के लिए ये लाइन नहीं है। तो बी फार्मा वाले अगर आप हैं तो आप ये लाइन इसमें नहीं डलवाएंगे, मेंशन नहीं करवाएंगे। उसके बाद तीसरी लाइन आती है जो कि इंपॉर्टेंट है, इसमें लिखना है ये कि मेरे द्वारा जो भी प्रमाण पत्र संकलन किए जा रहे हैं वे मेरे द्वारा स्वप्रमाणित हैं जो कि पूर्णतः सत्य एवं सही है। ये आपको हेडिंग लिखवानी है अपने इस पर, इसमें एफिडेविट में। तो आप दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको जो है एफिडेविट बनवाते टाइम परेशानी नहीं हो, आप सब इसमें से देख के बनवा लें। और फिर चौथी लाइन है आपको लिखवानी है ये कि मेरे द्वारा प्रस्तुत प्रमाण पत्रों में किसी प्रकार की भी संदिग्ध संज्ञान में आने की स्थिति में तत्कालिक प्रभाव में मेरा पंजीयन सत्य निरस्त माना जाएगा तथा किसी भी प्रकार की विधिक कार्रवाई के लिए काउंसिल पूर्ण रूप से स्वतंत्र होगी, जिसके लिए मैं स्वयं उत्तरदायी रहूँगा। मतलब चौथी हेडिंग में आपको लिखवाना है कि जो भी आपने ये डिटेल दी है इसमें कुछ भी जो है फेक नहीं है, और ये आपको लिखवाना है। और उसके बाद आपको यहाँ लिखवाना है स्थान और यहाँ लिखा है दिनांक, मतलब तारीख। तो जोन से स्थान से है आपको वो लिख देना है, मतलब आप जोन से भी डिस्ट्रिक्ट से हैं वो आप यहाँ पे डालेंगे रजिस्ट्रेशन करते समय, अपलोड करते समय। और यहाँ पे डेट आप डालेंगे जब भी आप अपलोड कर रहे हैं उसकी डेट यहाँ पे डाल सकते हैं, या आपकी जब बनवाया है आपने वो डेट भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और यहाँ पे आपको अपने सिग्नेचर करने हैं कैंडिडेट के, और यहाँ भी अपने आपको नीचे सिग्नेचर करने हैं। और इसके बाद जो है आपको यहाँ पे पास करा लेना है ये एफिडेविट, जो कि वहाँ के जो वकील आपके बनाएंगे वो इसको पास करेंगे। तो इस तरीके से आपको एफिडेविट लगेगा, चाहे आप डी फार्मा वाले हैं या बी फार्मा वाले। ये तो दोस्तों हुआ आप एफिडेविट। अब हम बात करते हैं कि कॉलेज अप्रूवल लेटर आप कहाँ से निकालेंगे, कैसे आपको मिलेगा।
अप्रूवल लेटर के लिए आपको फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें जब आएंगे तो आप ये देख सकते हैं, इसका ये होम पेज है, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कोने में लिखा है अप्रूव्ड कॉलेज, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसमें आपको देखना है कि आप जो है डी फार्मा के स्टूडेंट हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और अगर आप जो है बी फार्मा के कैंडिडेट हैं, अपना बी फार्मा कर रहा है तो, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे कि हमारे केस में जो स्टूडेंट है वो डी फार्मा वाले हैं, तो यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो इसमें लिस्ट आ जाएगी कि आपका कॉलेज जो है फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्टर्ड है या नहीं। तो ये इस तरीके से खुल कर आएगा, थोड़ा वेट कीजिए दोस्तों। इस तरह से खुल के हमारे सामने आ जाएगा। इसमें देख सकते हैं आप लिस्ट आ रही है कि कौन-कौन से कॉलेज जो है फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से जो है रजिस्टर्ड है। तो इसमें आपको अपना कॉलेज देखना है, यही आपका जो है कॉलेज अप्रूवल लेटर बन जाएगा। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं स्टेट, स्टेट के हिसाब से आपको चयन करना है, जैसे कि आपका क्या स्टेट है और कॉलेज का क्या नाम है, अप्रूवल के बारे में लिखा है, एग्जामिन ने एग्जामिंग अथॉरिटी के बारे में लिखा हुआ है। तो इसमें आपको अपने स्टेट के हिसाब से जो है अपना कॉलेज देखना है। जैसे यहाँ पर आंध्र प्रदेश के बारे में दिया हुआ है कि आंध्र प्रदेश में कौन सा कॉलेज है। जैसे यहाँ पे लिखा देख सकते हैं आप, आंध्र प्रदेश में ये गवर्नमेंट कॉलेज है और ये डी फार्मा इसका है और ये जो है मतलब सारी डिटेल्स में दे रखी है कि आपका कॉलेज जो है पीसीआई से अप्रूवल है या नहीं, उसे अप्रूव अप्रूवल मिला हुआ है या नहीं। तो इसमें आपको काफ़ी सारे स्टेट दिखाई देंगे। आप हम नीचे चलते हैं, जैसे कि यहाँ पे अब अरुणाचल प्रदेश आ गया, पहले आंध्र प्रदेश था, फिर आसाम। तो आप जिस भी स्टेट के हैं वो स्टेट के हिसाब से अपने कॉलेज का आप नाम देखेंगे। जैसे यहाँ पे लिख सक, देख सकते हैं लिखा है ये कॉलेज है आसाम और ये है Goalpara pharmacy institute D pharma है इसके अंदर, ये अप्रूव हुआ हुआ है फार्मेसी से। तो आपको जो है अपने कॉलेज का जो भी आपका कॉलेज आता है उसका स्क्रीनशॉट लेना है। आप उसका स्क्रीनशॉट लेंगे, इस तरीके से आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इसके साथ में आपको आगे का पेज भी जोड़ना है, ऊपर का ये पेज जिसमें आपको जो है पता लगे कि आप जो है अप्रूवल लेटर निकालना है, तो ये कॉलम भी आपको आगे वाला जो ये पेज है ये भी जोड़ना है उसमें। तो इस तरीके से दोनों आपके जुड़ के सामने आ जाएंगे, जिससे ये पता लगेगा कि ये आपका कॉलेज अप्रूवल लेटर है। तो इस तरीके से आप जो है यहाँ पे अपना कॉलेज ढूंढ सकते हैं। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी हो होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और, और इसी तरह की pharmacy related, pharmacy job related, pharmacy registration certificate related video देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.